हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel online study with Bhanu में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे biology के mostimportantquestions जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को subscribe करें और ये वीडियो को, को अंत तक जरूर देखें, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, कोशिका शब्द प्रतिपादित किया था। Option number A Robert Hooke ने, लुई पास्चर ने, फ्लेमिंग ने, स्वान ने। तो इसका राइट आंसर होगा रॉबर्ट हुक ने। ठीक है, तो कोशिका शब्द का प्रतिपादन किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने। तो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन है, जीवन की मूलभूत इकाई है कोशिका द्रव्य, कोशिका, भोजन या केंद्रक। तो इसका राइट आंसर होगा कोशिका। ठीक है, तो जीवन की मूलभूत इकाई क्या होती है? कोशिका। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य की आरबीसी में अनुपस्थित होता है जल, हीमोग्लोबिन, केंद्रक, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा केंद्रक। तो मनुष्य की जो आरबीसी है उसमें क्या नहीं होता है? केंद्रक नहीं होता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। सबसे बड़ी कोशिका है जीवाणु, विषाणु, माइक्रोप्लाज्मा, शुतुरमुर्ग का अंडा। तो इसका राइट आंसर होगा शुतुरमुर्ग का अंडा। तो वैसे देखें तो सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? तंत्रिका कोशिका है। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। एटीपी का पूरा नाम क्या है? Adenosine triphosphate, any time production, and transport pathway, anti transport pathway. तो इसका राइट आंसर होगा एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मलेरिया रोग होता है किससे होता है? विषाणु से, जीवाणु से, प्रोटोजोआ से, कवक से। तो इसका राइट आंसर होगा प्रोटोजोआ से मलेरिया रोग होता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश से प्राप्त होने वाला vitamin, vitamin A, vitamin D, vitamin B, vitamin या ये सभी। तो इसका राइट आंसर होगा विटामिन डी। तो सूर्य के जो प्रकाश से आन-, तो सूर्य के प्रकाश से हमें क्या प्राप्त होता है? विटामिन डी प्राप्त होता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की प्रतिशत मात्रा है zero point zero three, सोलह परसेंट, इक्कीस परसेंट या जीरो पॉइंट जीरो फाइव परसेंट। तो इसका राइट आंसर होगा जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट। तो वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की परसेंटेज होती है वो होती है जीरो पॉइंट थ्री परसेंट। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं।
वायु में ऑक्सीजन की प्रतिशत मात्रा है इक्कीस परसेंट, उन्नीस percent, zero point zero four percent या ट्वेंटी फोर परसेंट। तो इसका राइट आंसर होता है वो होता है twenty point eight five percent, जो कि यहाँ पर हमें दे रखा है ट्वेंटी वन परसेंट, तो ये होती है twenty point eight five percent. ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, शरीर हेतु ऊर्जा का मुख्य स्रोत। तो शरीर हेतु ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या होता है? विटामिन होते हैं, मिनरल्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं या फैट्स होते हैं। तो इसका राइट आंसर होता है कार्ब कार्बोहाइड्रेट्स। ठीक है, तो शरीर हेतु ऊर्जा का मुख्य स्रोत होते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व एड्स दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है नौ दिसंबर, एक दिसंबर, एक सितंबर, पाँच जून। तो इसका राइट आंसर होने वाला है एक दिसंबर। तो विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर को मनाया जाता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, कोशिका की ऊर्जा मुद्रा है एडीपी, एटीपी, एनएडीपी या एएमपी। तो इसका राइट आंसर होने वाला है एटीपी, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट कोशिका की ऊर्जा मुद्रा होती है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बेरी बेरी रोग किसकी कमी से होता है? Vitamin B, vitamin A, vitamin B twelve या ई। तो इसका राइट आंसर है विटामिन बी। तो बेरी बेरी रोग विटामिन बी की कमी से होता है।